हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। जैसा कि SSC MTS Havaldar के जो एग्ज़ाम चल रहे थे वो ख़त्म हो चुके हैं और अब बहुत से कैंडिडेट का एक ही सवाल है कि मैंने जो अटेम्प्ट किए हैं 85 किए हैं, 87 किए हैं, 90 प्लस किए हैं और बहुत से कैंडिडेट ने 100 भी किए हैं, तो जो हमारी कट ऑफ है वो क्लियर हो जाएगी या नहीं होगी? कट ऑफ आपकी क्लियर हो जाएगी या नहीं होगी, इस वीडियो में मैं, मैं आपको कट ऑफ रेंज भी, भी बता दूंगा। आंसर की से पहले कट ऑफ का प्रिडिक्शन जो है वो बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि पता नहीं होता कि कितने आपके सही होंगे कितने गलत होंगे, क्योंकि जितने कैंडिडेट अटेम्प्ट करके आता है उसको बस दो, दो या तीन ही गलत लगते हैं, लेकिन आंसर की आने पर वो चार और छः हो जाते हैं, तो उसका भी सॉरी उसका भी चार और छः हो जाते हैं, तो उसका भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता है कट ऑफ पर। आप ही के ये सवाल हैं कि कट ऑफ क्लियर हो जाएगी या नहीं, कट ऑफ कितनी जाएगी, तो मैं आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें समझा समझा दूंगा। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए और अगर आप चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैक्सिमम जो कैंडिडेट है, मैक्सिमम कैंडिडेट का जो अटैम्प्ट रहा है वो 85 प्लस ही रहा है ऑन एन एवरेजन अगर देखा जाए तो। तो 85 कट ऑफ जाने के तो कोई चांसेस बनते ही नहीं है, क्योंकि एवरेज हमेशा जो कट ऑफ लगाई जाती है आपकी, जो आपकी कट ऑफ लगाई जाती है वो हमेशा एवरेज मार्क्स पर कट ऑफ लगती है। कुछ एग्ज़ाम ऐसे होते हैं जिनकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा हाई चली जाती है। उनकी उसके दो रीज़न होते हैं, या तो उसकी जो वैकेंसी है वो काफ़ी कम हो, या फिर उसके अंदर जो एग्ज़ाम है वो बहुत ही ज़्यादा इजी आ गया हो। ये दो केस हैं जब आपकी कट ऑफ जो है हाई जाती है। लेकिन एमटीएस का जो एग्ज़ाम है वो आप कह सकते हैं कि सभी जो आपकी जितने भी शिफ्ट के अंदर एग्ज़ाम हुआ है, जो एग्ज़ाम का लेवल जो है वो बराबर रहा है, यानी कि इक्वल रहा है, यानी कि नॉर्मलाइजेशन में आपको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन इतना नहीं है जितना सीजीएल में आपको मिल जाता है, उतना नॉर्मलाइजेशन में आपको एमटीएस में फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर मैं बात करता हूँ अटेम्प्ट्स की, तो जैसे कि आप मान लीजिए, मैं आपको एग्जांपल देके बताता हूँ, चार कैंडिडेट है, एक दो ए बी सी ले लीजिए, चार कैंडिडेट है ए बी सी और डी। ए ने मान लीजिए 85 किए, बी ने मान लीजिए, और ये सब you are category के हैं, बी ने मान लीजिए 80 किए, इसने 95 किए और इसने कैंडिडेट ने 100 सवाल किए। इस इस कैंडिडेट के पाँच सवाल रॉन्ग हैं, इस इस कैंडिडेट के आठ सवाल रॉन्ग हैं और इस कैंडिडेट के जो हैं दस सवाल रॉन्ग हैं और इस कैंडिडेट के जो हैं बारह सवाल रॉन्ग हैं। तो ऑन एन एवरेज आप देख सकते हैं कि सभी के जो मार्क्स हैं वो इस कैंडिडेट को छोड़कर सभी के मार्क्स जो हैं 80 अराउंड बन रहे हैं। इनके 80 से कम हैं और इस इन दोनों के 80 से ज़्यादा हैं। तो जो कट ऑफ होगी वो इनका एवरेज लेने के बाद एक कट ऑफ लगाई जाएगी जो सभी के लिए सूटेबल होगी। उसके अंदर ये भी देखा जाता है कि वैकेंसी जैसे कि छत्तीस सौ वैकेंसी और उनको आठ गुना या दस गुना कैंडिडेट लेने हैं, तो दस गुना कैंडिडेट जब इनके कंप्लीट हो जाएंगे, पूरे हो जाएंगे, यानी कि छत्तीस हज़ार कैंडिडेट, तो वहीं पे ये कट ऑफ को एंड कर देंगे और वो आपकी लास्ट कट ऑफ होगी, यानी कि वहाँ से कट ऑफ ये लगा देंगे। अब वो चाहे सत्तर पे लगे चाहे वो बहत्तर पे लगे, उससे ऊपर ऊपर के जो कैंडिडेट होंगे वो छत्तीस हज़ार कैंडिडेट होंगे। आप समझ गए हैं कट ऑफ किस तरीके से लगाई जाती है। अब मैं बात करता हूँ कट ऑफ क्या रह सकती है। एमटीएस की अगर मैं बात करता हूँ तो यूआर के लिए जो कट ऑफ है आपकी, अगर आपके रो मार्क्स, देखिए मैंने एक बार पहले भी वीडियो बनाई थी रो मार्क्स पर और नॉर्मलाइज्ड मार्क्स पर, तो मैं इसमें आपको कट ऑफ रेंज बताऊंगा। एक्सपेक्टेड कट ऑफ, जो एग्जैक्ट कट ऑफ होती है वो मैं नहीं बता सकता, लेकिन रेंज आपको बता दूंगा कि इस बीच से इस बीच आपकी जो है कट ऑफ रह सकती है। अगर यूआर कैटेगरी में आपके 75 टू 82 के करीब अगर बनते हैं नंबर रो मार्क्स में, तो आप कहीं ना कहीं एक सेफ कैटेगरी में हैं। मैंने एक वीडियो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के लिए भी बनाई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, आप उसको भी देख सकते हैं। अगर ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो अगर आपके 73 से 80 मार्क्स रो मार्क्स अगर बनते हैं, ये कट ऑफ रेंज है, इसके बीच में अगर आप हैं तो आपका जो टीयर फर्स्ट है वो डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। अगर मैं एससी की बात करता हूं तो आप 68 से अगर 73 के बीच में हैं तो आप कहीं ना कहीं दौड़ में अभी हैं, अभी बाहर नहीं निकले हैं। अगर मैं बात करता हूं एसटी की, तो एसटी में अगर आपके 64 टू 68 या 69 भी अगर आपके बन जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप एक सेफ कैटेगरी में आ जाते हैं। अगर मैं बात करता हूं एससी और एसटी की, तो इनकी जो कट ऑफ है वो घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ये कैंडिडेट जो है अच्छा एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर देते हैं तो इनकी जो कट ऑफ है वो ओबीसी के लगभग आ जाती है।
लेकिन किसी किसी एग्ज़ाम में ऐसा होता है कि एस सी एस टी के जो कैंडिडेट होते हैं उनकी जो कट ऑफ होती है यू आर और ओ बी सी से, सॉरी ओ बी सी से काफ़ी ज़्यादा लो निकल जाती है, कभी-कभी ओ बी सी के इक्वल रहती है। तो ये रीज़न यही है कि कभी-कभी जो कैंडिडेट हैं वो अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं किसी एग्ज़ाम में, किसी एग्ज़ाम में नहीं, हार्डनेस की वजह से या लेवल ऑफ एग्ज़ाम में जो डिफ़िकल्टी लेवल है उसकी वजह से ये जो कट ऑफ है ऊपर नीचे होती रहती है। तो एस सी एस टी की जो कट ऑफ है वो और लो भी जा सकती है और जो मैंने बताया है उसके इक्वल भी जा सकती है। तो ये आपका कट, ये जो कट ऑफ है आपकी जब पता चल पाएगी जब आपकी आंसर की जो है रिलीज़ हो जाएगी। और आंसर की आपकी जो रिलीज़ होगी वो पाँच अगस्त, पाँच अगस्त तक जो है आपकी आंसर की जो है रिलीज़ हो सकती है, क्योंकि उससे पहले हो सकता है कि आपका एसएससी सीएचएसएल का भी जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस हो सकता है। तो आशा करता हूँ कि आपकी जो कट ऑफ को लेकर समस्या थी वो क्लियर हो गई होगी और इस वीडियो से आपके जितने भी डाउट्स थे एमटीएस के प्रति या एमटीएस से रिलेटेड, एमटीएस हवलदार से रिलेटेड, उसकी जो है मैंने सारी जो है आपको डिटेल दे दी थी, दे दी होगी इस वीडियो में। और इस वीडियो में मैं एक चीज़ आपको ये बता दूं कि जो 25 साल से अबव के कैंडिडेट हैं उनकी कट ऑफ अलग लगती है, और जो 25 साल 18 से, सॉरी एक मिनट मैं आपको लिख के ही बता देता हूँ, 18 से जो 25 तक है उनकी कट ऑफ अलग लगती है, और 18 से जो 27 है, सॉरी 27 जो है उनकी कट ऑफ अलग लगती है एमटीएस के अंदर। तो ये आप याद रखिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।